नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज का हमारा नई वीडियो में। आज आपको जानकारी देंगे अपराजिता के बारे में। अपराजिता फूल का ये जो पौधा हम जो दिखा रहे हैं आपको, ये अपराजिता का पौधा माँ को बहुत पसंद है, यानी काली माँ, दुर्गा माँ। इस पौधा को आप अपने घर पर लगाएं और अभी इस समय आप लगाते हैं, यानी कि अभी आप अप्रैल का महीना में लगाते हैं तो ये दुर्गा पूजा के टाइम में, यानी कि आपको ये महीना दिन में फूल देने लगेगा। और ये फूल देगा आपको बरसात, पूरा बरसात देगा, यानी कि पूजा के टाइम में जब दुर्गा पूजा का समय आता है तो उस समय फूल का ये भरमार देगा। और आपको ये फूल का कीमत बाजार में आपको 1 रुपया एक फूल का कीमत है और इसमें सैकड़ों के मात्रा में फूल होता है। तो यदि आप माँ का भक्त हैं, दुर्गा जी का यदि घर में नवरात्रा बैठाते हैं तो ये फूल का पौधा आप जरूर लगाएं। लगाने के लिए विधि हम बताएंगे, बहुत ही आसान है इसका विधि। तो आप इसे घर पर कैसे लगाएंगे वो भी बताएंगे। तो आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे वीडियो को कर दे लाइक और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। और इसमें कौन सा फर्टिलाइजर पड़ता है, इसका क्या आप केयर कर सकते हैं, केयर करके कितना मात्रा में आप फूल ले सकते हैं, वो सारा बताएंगे आपको। आज आपको बताते हैं कि इस जगह में देख सकते हैं हम बीज छिड़के थे, तो बीज से हमारा बहुत सारे पौधा हो गया है। ये 3 हो गया, ये 4, ये 5, ये 6, ये 7, ये 8, ये 9, ये 10, 11, 12, मतलब 12 पेड़ इसमें है। तो आप 12 पेड़ एक जगह नहीं रखना है आपको, सबको आपको अलग अलग करके स्थान में लगाना है। और इसमें बहुत सारे वैरायटी आता है। इसका वैरायटी में वाइट में आ जाता है आपका, एक गुलाब के जैसा आता है कलर, इसका ब्लू कलर का आ जाता है, आप ब्लू कलर का देखे होंगे। इसका पिंक आ जाता है। इसका मतलब वैरायटी में, कलर में बहुत ही अच्छा है, पर माँ को ब्लू और शंकर भगवान को व्हाइट चढ़ता है ये फूल। तो ये फूल अपने आप अपने घर में लगाते हैं तो एक वास्तु के लिए भी बहुत ही अच्छा माना जाता है। और इसका जड़ जब पुराना हो जाता है, मान लीजिए अब साल भर का दिए पुराना इसका जड़ आप अपने बच्चे, जो बच्चे आपको पढ़ाई लिखाई नहीं करता है, पढ़ाई लिखाई में कमजोर है, तो उसमें उस जगह में इसका जड़ आप साल भर का जड़ यदि हो जाता है तो एक उसमें प्रचुर मात्रा से इसमें साक्षात विष्णु भगवान का वास होता है इस फूल में और इस पेड़ में। तो ये अपना ही में एक शक्ति है। तो इस जड़ को भी आप अपने बच्चे को रविवार के दिन लाल धागा में यदि पहनाते हैं तो आपका बच्चा पढ़ने लिखने में तेज हो जाता है। तो अब आपको बताते हैं कि इसका आप पेड़ कैसे लगाएं। तो इस तरह का इसका सीम का जैसा लत निकलता है। ये हमारा पुराना पेड़, यानी अगले साल का हम बीज रखे हुए थे, तो आप देख सकते हैं ये पूरा घूम चुका है, पर एक सीम का जैसा लत होता है। और इसका आप बीज देख सकते हैं कुछ इस टाइप का है।
जैसे बोधी का आप बीज तो थोड़ा बड़ा रहता है, बोधी से हल्का सा छोटा है इसका बीज, आप देख सकते हैं इस मात्रा में है। और आपको जब इसे छिड़केंगे तो हफ्ता दिन में इसका पेड़ आ जाता है। तो आप इस तरह आप अपने घर पर लगा सकते हैं। तो किसी के भी घर में हो, किसी के भी घर में हो आपका ये पेड़ अपराजिता का, तो आप अपने घर में लगा सकते हैं। और ये मार्केट में भी मिलता है। मार्केट में इसका कीमत हो जाता है अधिक कम करके मुलाई करके आप लेते हैं तो इसका कीमत हो जाता है 50 रुपया, 60 रुपया। और ज़्यादा यदि आप मुलाई नहीं करते हैं तो किसी किसी को 100-150 में भी पौधा को बेचा जाता है। तो इस तरह आप यदि बीज से तैयार करते हैं पौधा तो आपका जो नया पेड़ होता है बहुत सारे फूल देते हैं। अब पुराना हो जाता है जो पेड़, जैसे कि साल भर का पुराना होता है तो पेड़ मरता नहीं है। यदि आप इसका केयर करते हैं तो ये पेड़ कभी नहीं मरता है। पर यही है कि आपका जो फूल है वो कम देने लगता है। और जो नया पेड़ है आप बीज से जो उगाते हैं पेड़ को, वो फूल बहुत सारे देते हैं और साइज भी फूल का होता है, बड़ा बड़ा होता है। तो हम हर एक बार क्या करते हैं, फूल को कटिंग करके हटा देते हैं और इसे नया पेड़ हम उगाते हैं। तो साल भर जो पेड़ हमारा हो जाता है, यदि किसी भी घर में कोई व्यक्ति यदि पढ़ने लिखने से कमजोर है तो उसे हम क्या करते हैं, उसका गले में धारण करते हैं तो अच्छा से पढ़ने लिखने में वो ठीक होता है। जड़ का बहुत सारे तंत्रवादों में, या आप इसे यदि इसके बारे में आप जानते होंगे तो आपको मालूम होगा इसका जड़ का बहुत तंत्र में इसे काम में लाया जाता है, यानी जादू टोना में इसे काम में लाया जाता है। तो इस तरह आप अपने घर पर इस पौधा के लगाएं। आपको लगाकर भी बताएंगे कि बीज का छिड़काव कैसे करना चाहिए, कौन सा मिट्टी में करना चाहिए। तो आप यदि बीज का छिड़काव कर रहे हैं, बीज से पौधा लगाते हैं, तो आप रेत यानी आप बालू में लगा सकते हैं या आप नारियल का भूसा में लगा सकते हैं। इसलिए हम बता रहे हैं इस तरह आप यदि मिट्टी लेते हैं तो मिट्टी में देख सकते हैं बहुत चिटचिटा है तो बीज जल्दी ग्रो नहीं होता है। और वही आप रेत में लगाते हैं कोई भी पौधा या कटिंग भी आप लगा रहे हैं, रेत में लगाएं या आप नारियल का भूसा में लगाएं तो बहुत ही जल्दी उसमें ग्रो होता है। इसलिए ग्रो होता है कि पानी को वो रोक के रखता है और भरपूर मात्रा से बीज को पानी देते रहता है। बीज जो है आपका अचानक से उसमें तुरंत उसका रिजल्ट आता है। या आप कटिंग लगा रहे हैं तो भरपूर मात्रा से पानी में डूबा हुआ रहता है, यानी जितना उसको पानी चाहिए उतना पानी मिलता है, तो आपका कटिंग भी बहुत जल्दी तैयार होता है। कई जगह में होता है कि मिट्टी जल्दी मिलता नहीं है तो आप रेत में लगा सकते हैं, नारियल के भूसा में लगा सकते हैं। यदि आप पत्ते का पत्ते का यदि आप खाद बनाते हैं या पत्ते का आप पत्ते से भी गाछ कई जगह में लगाया जाता है, तो पत्ते से भी आप पेड़ को लगा सकते हैं। और खुद हम पेड़ लगाए हैं पत्ते से, और पत्ता से बहुत ही अच्छा से उसमें रिजल्ट आता है, क्योंकि हम उस चीज़ को लगाए हैं और इसके बारे में हम वीडियो बनाए हैं। पुराने व्यूअर होंगे तो ये चीज़ को आप जान रहे होंगे कि हम पत्ते से भी पेड़ को उगाए हैं। पत्ते से ज़्यादा भरपूर मात्रा से उसमें फूल आता है और फल आता है, और कोई तरह का उसे केमिकल वगैरह या खाद वगैरह देना नहीं पड़ता है। तो इस तरह आप पेड़ को अपने घर में लगा सकते हैं। तो आइए हम बीज लगा के आपको दिखाते हैं कि कैसे हम इस पेड़ को तैयार किए हैं। तो जैसे हम आपको बताना चाह रहे हैं कि अभी अप्रैल का महीना चल रहा है और बहुत गर्मी किया हुआ है, तो ये हमारा फूल का पौधा है, यानी पेड़ लगा हुआ है, और इसका नीचे हम लगाते हैं। गांच के नीचे कोई भी गांच पनपता नहीं है, पर ये है कि आपका बीज बहुत जल्दी ग्रो होता है। इसमें आप यदि बीज को छिड़काव करते हैं तो बहुत ही जल्दी ग्रो होता है। तो आपको करना क्या है, ऐसे करके आपको बीज को छोड़ना है और हल्का सा आपको यहाँ दबाना है। ये हम आपको एक गीला मिट्टी में, क्योंकि इसमें हमारा भरपूर मात्रा से बालू दिया हुआ है। यदि आप बालू में ही केवल रोपना चाहते हैं तो बालू में बहुत ही अच्छा रहेगा। और एक तरीका ये है कि आप इस तरह बीज को डाल दिए और ऊपर से बालू को आप छिड़क दिए, तो बालू हल्का सा परत यदि बैठाते हैं तो उस पर भी भरपूर मात्रा से आपको पेड़ बहुत जल्दी उग जाता है। और उसे आप या तो आप उल्टा बोतल में लगा सकते हैं या आप गमले में लगा सकते हैं, और आप इस जगह लगा सकते हैं कि आप अपना गेट का शोभा बढ़ा लें, या ये इसका जो अपराजिता का पौधा जो होता है ये लत होता है, इसे लत आप जिस ओर चढ़ाना चाहते हैं वो उस ओर लत ये चढ़ जाता है। और इसमें जब पुराना हो जाता है, यानी कि आपका 6 महीना का जब पेड़ हो जाता है, तो 6 महीना में आपको इसके अंदर क्या देना है, क्योंकि इसमें देवता का वास होता है, तो इस पर आपको फर्टिलाइजर में प्याज नहीं देना है, क्योंकि हर बार में हम प्याज आलू वगैरह बोलते हैं, पर आपको इसमें देना है आलू, आलू का छिलका देना है, फल का जो भी आप फल खा रहे हैं उसका छिलका फर्टिलाइजर बना के आप दे सकते हैं। नहीं इस तरह आप कर सकते हैं तो आप हर एक 15 दिन में आप खाद दे सकते हैं। खाद देंगे तो आपको फूल बहुत ही भरपूर मात्रा में देखने के लिए मिल जाएगा। यदि आप फल वगैरह खाते हैं उसका फर्टिलाइज़र आप देते हैं तो बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट होगा। और इसका आप जो पत्ते वगैरह में कीड़ा लग जाता है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, इस जगह में वाइट वाइट अभी नए में लग गया है, इस जगह में यहाँ जो हम दिखा रहे हैं इस जगह में वाइट वाइट एक मिली बग होता है, मिली बग इसमें लग गया है। तो ये देख रहे हैं मिली बग ऊपर ऊपर की ओर बढ़ रहा है। तो मिली बग को भगाना बहुत ही आसान है। इसका हम इस चीज़ का वीडियो बनाए हैं, जो नीम को खौला कर और बहुत ही पुराना यानी कि आप 15 दिन रख कर इस पर छिड़काव मारते हैं तो वो मिलीबग तुरंत भाग जाता है। मतलब आज डालें तो आज की आज ही भाग जाता है। इस तरह हमारा जानकारी आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।